हेलो बच्चों, welcome to Dikshansh EduTech. मैं ज्योति आज आप लोगों को हिंदी में कविता सिखाने आई हूँ और इस कविता का नाम है सूरज। तो इस कविता को पहले हम लोग पढ़ेंगे, गाएंगे, उसके बाद इस कविता के बारे में कुछ बातें जानेंगे। तो कविता शुरू करते हैं। रोज सुबह को सूरज आकर सबको सदा जगाता है, शाम हुई लाली फैलाकर अपने घर को जाता है। दिन भर खुद को जला जला कर यह प्रकाश फैलाता है, उसका जीना ही जीना है जो काम सभी के आता है। इसे एक बार फिर से गाते हैं। रोज सुबह को सूरज आकर सबको सदा जगाता है, शाम हुई लाली फैलाकर अपने घर को जाता है। दिन भर खुद को जला जला कर यह प्रकाश फैलाता है, उसका जीना ही जीना है जो काम सभी के आता है। तो इस कविता में सूरज के बारे में कहा गया है। सूरज किस प्रकार से रोज सुबह आता है और चारों तरफ उजाला प्रकाश फैलाता है। सभी लोग जागते हैं, अपने कामों में जाते हैं और दिन भर सूरज जो है वो जलता है। जल कर वो क्या करता है, चारों ओर प्रकाश फैलाता है। इस तरह से सूरज क्या करता है, अपने आप को जलाकर दूसरों के काम आता है। तो इसमें ये भी प्रेरणा मिलती है हमें कि हमें अपने लिए नहीं दूसरों के लिए भी सोचना चाहिए। जैसे सूरज अपना अपने लिए नहीं दूसरों को प्रकाश फैलाने के लिए दिन भर जलता है। ठीक है, तो हमें भी अपने जीवन में इसी बात की प्रेरणा लेनी चाहिए कि हमें दूसरे के काम भी आना चाहिए। ठीक है, तो इस कविता से हमें यही सीख मिल रही है कि सूरज जो है वो हमें प्रकाश फैला प्रकाश देता है, चारों तरफ उजाला लाता है और रोज़ सुबह हमें जगाता है। तो इस कविता में हमें यही शिक्षा मिल रही है जो सूरज हमें दे रहा है। तो सूरज के बारे में इस कविता में यही कहा गया है और इस प्रेरणा को हम सभी अपने जीवन में लाएं। ठीक है, तो इस कविता को एक बार हम लोग फिर से गाते हैं। रोज सुबह को सूरज आकर सबको सदा जगाता है, शाम हुई लाली फैलाकर अपने घर को जाता है। दिन भर खुद को जला जला कर यह प्रकाश फैलाता है, इसका जीना ही जीना है जो काम सभी के आता है। इस कविता को एक बार फिर से दोहराते हैं।
रोज सुबह को सूरज आकर सबको सदा जगाता है, शाम हुई लाली फैलाकर अपने घर को जाता है। दिन भर खुद को जला जला कर यह प्रकाश फैलाता है, इसका जीना ही जीना है जो काम सभी के आता है। धन्यवाद।